हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? दोस्तों, कई सारे इन्वेस्टर्स होते हैं जिनका portfolio नेगेटिव return दे रहा होता है, यानी कई सारे इन्वेस्टर हैं जो कि इन्वेस्ट करना स्टार्ट करते हैं चाहे स्टॉक्स में या mutual fund में, और जब कुछ समय के बाद अपने portfolio को देखते हैं, अपने mutual funds को ट्रैक करते हैं, तो उनके रिटर्न्स नेगेटिव में देखने को मिलते हैं। तो ऐसे इन्वेस्टर क्या करें कि उनका portfolio पॉजिटिव return देना स्टार्ट कर दें? क्या उनको नए mutual fund चूज़ करने चाहिए या पुराने mutual fund में ही बने रहना चाहिए, या ऐसा क्या करना चाहिए जिससे कि portfolio पॉजिटिव return देना स्टार्ट कर दें? दोस्तों, आज का वीडियो इसी के ऊपर बेस्ट है। आप वीडियो में एंड तक बने रहेगा और चैनल पे पहली बार विजिट करें तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आइए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जब भी हम mutual fund में या स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं तो कोशिश करते हैं कि हमारे को लॉन्ग टाइम के बाद एक अच्छा return देखने को मिले। लेकिन अच्छा return देखने को कब मिलेगा? जब हम एक स्ट्रॉन्ग mutual fund चूज़ करेंगे, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी का स्टॉक परचेज करेंगे। अब होता क्या है कि हम कभी-कभी जल्दबाजी में गलत फैसला ले लेते हैं और किसी गलत mutual fund में इन्वेस्ट कर देते हैं और हमारे portfolio में ऐसे mutual fund इकट्ठे हो जाते हैं जिनकी परफॉर्मेंस सही नहीं है, portfolio नेगेटिव return दे रहा है। अब इसको कैसे देखें कि हमारा mutual fund सही है या गलत है? तो सबसे पहले काम करना है हमारे को portfolio एनालिसिस करने का। हमारे portfolio में जो भी mutual funds है उनको हम देखें, उनको कैसे देखना है, उन mutual fund जो हमने चूज़ किए हैं सबसे पहले उनकी परफॉर्मेंस देखनी है कि लास्ट ईयर्स में उसकी परफॉर्मेंस कैसी रही। कहीं ऐसा तो नहीं कि शॉर्ट टाइम में परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रही है और उसी को देख करके हमने mutual fund चूज़ कर लिया हो। लॉन्ग टाइम में जहां से फंड स्टार्ट हो वहां से कैसी परफॉर्मेंस रही है। दूसरा देखिए अलोकेशन, किन किन कंपनीज में वो इन्वेस्ट कर रहा है, किस मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली कंपनी में इन्वेस्ट कर रहा है। कहीं ऐसा तो नहीं कि सारी स्मॉल मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली कंपनीज में इन्वेस्ट कर रहा है। कहीं हमारा mutual fund है जो सेक्टरल तो नहीं है, यानी किसी एक पर्टिकुलर सेक्टर पे फोकस तो नहीं करके चल रहा है, क्योंकि जब भी अगर सेक्टरल mutual fund हम चूज कर लेंगे और वो पर्टिकुलर सेक्टर पिट जाएगा तो हमारा mutual fund भी पिटने के चांसेस बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे। हमारा फंड मैनेजर देखिए जो mutual fund को मैनेज कर रहा है, कितना एक्सपीरियंस है फंड मैनेजर को। कहीं फंड मैनेजर ऐसे तो नहीं जिनको एक्सपीरियंस नहीं है, नए फंड मैनेजर तो नहीं है। उसके बाद देखिए दोस्तों रिस्क रेशियोज, रिस्क रेशियोज भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। आप देखिए आपके mutual fund का अल्फ़ा, कहीं ऐसा mutual fund तो चूज़ नहीं कर लिया जिसका अल्फ़ा ही नेगेटिव हो। फिर देखिए आप बीटा, ऐसा mutual fund जो कि बेंचमार्क को बहुत अच्छे से बीट करे, यानी उसका बीटा कम से कम होना चाहिए। उस mutual fund का शार्प रेशियो देखिए आप दोस्तों, रिस्क एडजस्टेड रिटर्न अच्छे से देना चाहिए, शार्प रेशियो एक से हमेशा ज़्यादा होना चाहिए। और स्टैंडर्ड डेविएशन देखिए, स्टैंडर्ड डेविएशन कम से कम होना चाहिए, mutual fund कम से कम वोलेटाइल हो। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, आप आपके mutual fund का down side protection, rolling return भी आप उस mutual fund के देखिए कि कहीं ऐसा तो mutual fund नहीं जब मार्केट गिर जाता है तब आपका mutual fund है जो कि बहुत ज़्यादा नेगेटिव रिटर्न जनरेट करता हो, बेंचमार्क से भी ज़्यादा नेगेटिव रिटर्न जनरेट कर रहा हो। अगर इस तरह की सिचुएशन आपने को देखने को मिलती है, रिस्क रेशियोज खराब है, परफॉर्मेंस खराब है, डाउन साइड प्रोटेक्शन खराब है, फंड मैनेजर अच्छे नहीं है, कहीं सेक्टरल mutual fund है और किसी सेक्टर विशेष में इन्वेस्ट करके चल रहा है और वो सेक्टर पिट रहा है, तो आपका जो mutual fund है वो सिलेक्शन सही से नहीं हुआ है। इस तरह का mutual fund में अगर आपने इन्वेस्ट किया हुआ है तो आपका mutual fund जैसे ही पॉजिटिव रिटर्न परफॉर्म करे, आप तुरंत ऐसे mutual fund से बाहर निकल जाए। और अगर इन सारे ही जो पैरामीटर्स मैंने बताए हैं, आपके साथ डिस्कस किए हैं, इन सब में आपका mutual fund है जो कि अच्छा है, इन सबको फॉलो करते हुए भी अगर रिटर्न्स हैं जो कि नेगेटिव शो कर रहा है तो वो मार्केट की वजह से हो सकते हैं कि जब आपने इन्वेस्ट किया था तब मार्केट थोड़ा ऊपर था और अब मार्केट नीचे जा रहा है, तो उस वजह से भी आपके mutual fund के रिटर्न नेगेटिव हो सकते हैं। तो इस टाइप की सिचुएशन में आपको ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। जब मार्केट फिर से अच्छी परफॉर्मेंस देगा तब आपका mutual fund है जो पॉजिटिव रिटर्न परफॉर्म करना स्टार्ट कर देगा। अब पहली वाली जो सिचुएशन है कि आपका जो mutual fund है उसका सारे रिस्क रेशियो, सारे पैरामीटर्स खराब है और आप उस mutual fund से बाहर निकलना चाहते हैं, तो फिर आपको एक अच्छा mutual fund कैसे चूज़ करना है। तो दोस्तों, अच्छा mutual fund चूज़ करने के लिए भी वही सारी बातें आपको फॉलो करनी है। पहली बात कि आपको एएमसी देख करके mutual fund चूज़ नहीं करना है। बहुत से इन्वेस्टर होते हैं जो सिर्फ एएमसी देखते हैं कि असेट मैनेजमेंट कंपनी बहुत अच्छी है, बस उसका कोई भी mutual fund आया, एनएफओ आया, डायरेक्ट इन्वेस्ट कर दिया, उसका कोई एनालिसिस नहीं करना है। एनएफओ में तो बिल्कुल इन्वेस्ट ही नहीं करना है। कोई भी नया mutual fund आता है तो उसको थोड़ा सा परफॉर्मेंस दिखाने दीजिए, कम से कम साल छः महीने मार्केट में रहने दीजिए, कैसा परफॉर्म करता है उसके बाद इन्वेस्ट करें। किसी भी एएमसी के सारे mutual fund हमेशा अच्छा परफॉर्म नहीं करते हैं। पर्टिकुलर एएमसी के दो चार mutual fund ही होते हैं जो अच्छा परफॉर्मेंस कर देते हैं। उसके बाद देखिए आप उसका सेक्टर वाइज अलोकेशन देखिए फ्रेंड्स, किस किस मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली कंपनी में कितना इन्वेस्ट करता है, किन किन कंपनियों में इन्वेस्ट कर रहा है, जिन जिन कंपनियों में इन्वेस्ट कर रहा है वो कैसी है, स्ट्रॉन्ग है या नहीं है, फंड मैनेजर का एक्सपीरियंस कैसा है, और जो फंड मैनेजर है वो किसी और mutual fund को भी मैनेज कर रहे हैं तो उनमें कैसी परफॉर्मेंस उन mutual funds की चल रही है। उसके साथ आप उस mutual fund का डाउन साइड प्रोटेक्शन चेक कीजिए, जब मार्केट गिर जाता है तब उस mutual fund की पर्टिकुलर परफॉर्मेंस कैसी रहती है। कहीं ऐसा तो नहीं बेंचमार्क से भी बहुत ज़्यादा गिर जाता है, कैटेगरी एवरेज से भी बहुत ज़्यादा गिर जाता है, ऐसा mutual fund चूज़ ना करें।
अल्फ़ा हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए, अपने बेंच जो बेंचमार्क है उससे बहुत अच्छे से return जनरेट कर रहा हो, बेंचमार्क से कम रिस्क ले रहा हो, रिस्क एडजस्टेड अच्छे return जनरेट कर रहा हो, स्टैंडर्ड डेविएशन कम से कम हो, इन सारी चीज़ों को देख करके ही आप अच्छा mutual fund चूज़ करें। अगर आप fundamentally strong mutual fund choose कर रहे हैं तो लॉन्ग टाइम में आपको अच्छे return मिलने के चांसेस रहने ही वाले हैं। आजकल बहुत सारे इन्वेस्टर हैं जो कि पैसिव mutual fund की तरफ भी मूव कर रहे हैं। दोस्तों पैसिव mutual fund भी अच्छा return जनरेट करते हैं, वो डिपेंड करता है मार्केट के ऊपर। टोटली अगर पाँच सालों में मार्केट ने बहुत अच्छा स्कोर बनाया है तो आपका पैसिव mutual fund भी बहुत अच्छा स्कोर करेगा, और एक्टिव mutual fund वहाँ मार्केट से अच्छे return लाने की कोशिश होती है, यानी जो मार्केट return जनरेट कर रहा है उससे भी बेहतरीन return लाने की कोशिश होती है। लेकिन कई बार फंड मैनेजर्स की जो एक्सपीरियंस है, उनकी जो सोच है, वो अच्छा return लाने की कोशिश करते हैं, लेकिन कभी-कभी उल्टा हो जाता है और मार्केट जितना परफॉर्म कर रहा है उससे भी कम return हो जाते हैं। तो दोस्तों यही सारी चीज़ें अपने को ट्रैक करनी है। बार-बार साल छः महीने में अपने portfolio को ट्रैक जरूर करें कि आपके portfolio में जो mutual fund आपने सेलेक्ट किए हैं वो कैसे हैं, कहीं ख़राब mutual fund तो नहीं है, कहीं ऐसा फंड तो नहीं चल रहा है जिसकी परफॉर्मेंस ख़राब हो। साथ ही वन टाइम इन्वेस्टमेंट और एसआईपी जब भी करें तो आपको अच्छे से पता होगा कब वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, कब एसआईपी करनी चाहिए। कई सारे वीडियोस में मैंने इससे रिलेटेड बात की है और अगर आप फिर भी चाहते हैं तो मैं अगली वीडियो नेक्स्ट इन टॉपिक पे भी अलग-अलग बना दूंगा। दोस्तों आशा करता हूं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक कीजिएगा और सभी के साथ शेयर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।